Hello everyone, आज की इस वीडियो में हम आईसीटी वर्ल्ड के सबसे बड़े सीक्रेट को डिस्कवर करने जा रहे हैं, which is how to use economic calendar to trade forex. Actually यह आपका कंप्लीट रोड मैप होता है trading में। अगर आप भी चाहते हैं कि मार्केट का हर पॉसिबल मूव आप पहले से प्रेडिक्ट कर लें, so let's connect with me till the end of the video, because last part में कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स हैं और हम कुछ रियल टाइम चार्ट्स के साथ Economic Calendar का यूज केस भी देखने वाले हैं जो आपकी trading स्किल्स को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाने वाला है। So let's move towards into the video. So now welcome back traders. तो सबसे पहले समझते हैं कि एक्चुअली Economic Calendar होता क्या है। ये एक ऐसा टूल होता है जो आपको बताता है कब और कैसे फाइनेंशियल इवेंट्स मार्केट में वॉलेटिलिटी लाने वाले हैं। सिंपल वर्ड्स में ये आपको trading के गेम में प्रेडिक्टेबल बनाता है। You can actually predict the next move in the market. Now think about it, अगर आपको पहले से पता चल जाए कि मार्केट का नेक्स्ट मूव क्या होने वाला है, कितना अमेजिंग होगा ना। मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, क्या आप ऐसे टाइम अपने हार्ड अर्न मनी टेबल पर रखेंगे जहां आप प्रेडिक्ट भी ना कर सके कि एक्चुअली मार्केट में आपको प्रॉफिट होगा भी या नहीं। इनफैक्ट मार्केट मेकर्स और इंस्टीट्यूशन मार्केट में ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं होते जिस दिन कोई न्यूज़ ना हो। Let's take a real example. मुझे बताओ, आपको पता हो कि इन्फ्लेशन के नंबर पाकिस्तान या इंडिया में कल आने वाला है। अगर आप पॉजिटिव आया तो रुपए की वैल्यू बढ़ेगी और अगर नेगेटिव आया तो रुपए की वैल्यू कम होगी। क्या ये नंबर आने से पहले पता लगा सकते हो? नहीं ना। So why in trading you execute your trades before the news release और why you stand in front of the moving trend? ये एक मिथ भी है, सारे लोग न्यूज़ रिलीज होते ही ट्रेड करते हैं, जिसे वो news trading का नाम देते हैं। लिटरली वो सिर्फ बिगिनर्स होते हैं, कभी आपने प्रोफेशनल्स को न्यूज़ ट्रेड करते नहीं देखा होगा। They just observe the price action at the time of news release और एटलीस्ट न्यूज़ रिलीज होने से पाँच दस मिनट के बाद जब मार्केट एक पर्टिकुलर डायरेक्शन डिफाइन कर देती है, देन वो इंटर करते हैं। जो लोग news trading करते हैं, it can be dangerous for them. जहां प्रॉफिट है वहां रिस्क भी बहुत ज्यादा होता है और लिटरली 99% ट्रेडर्स news trading में पूरा अकाउंट ब्लो कर देते हैं। So please avoid news trading अगर आप इस फील्ड में लॉन्ग टर्म चलना चाहते हो। So news trading is a short term journey जो आपको कभी भी सक्सेस नहीं दिलाती मार्केट के अंदर। सो नाउ अब देखते हैं कि किस तरह हम Economic Calendar को या इकोनॉमिक न्यूज़ को देख सकते हैं और इसको किस तरह से एनालाइज कर सकते हैं। I am going to guide you step by step. Let's move into the browser. So now मैं आ चुका हूँ अपने ब्राउजर के ऊपर। Then I am gonna type W W W dot forex factory dot com. ये मेरे forex factory dot com की वेबसाइट ओपन हो चुकी है और इसके अंदर आप देख रहे होंगे आपको जस्ट यूएसडी का चार्ट दिख रहा होगा, which is only red folder news. Red folder news आपको सिर्फ यहाँ पर दिख रहे होंगे।
अगर आप इसकी कुछ सेटिंग्स करना चाहते हो तो मैं वो आपको बता देता हूँ, बिकॉज जिस दिन मार्केट में रेड फोल्डर न्यूज़ होती है उसी दिन मार्केट के अंदर वॉलेटिलिटी आती है, मैं आपको अभी ऑलरेडी बता चुका हूँ। सो, मैंने इस वजह से रेड फोल्डर न्यूज़ की सेटिंग करी हुई है और ओनली मैं यूएसडी पेयर्स ट्रेड करता हूँ, like euro USD, GBP USD and indices and so on. So अगर आपको इस तरीके की सेटिंग करनी है तो सिंपल आप यहाँ के फिल्टर में यहाँ पर आप देख सकते हो, ना मैं एयूडी ट्रेड करता हूँ, ना मैं कैट सी एच एफ कुछ भी नहीं करता, मैं यूएस मैं यूएसडी पेयर को ट्रेड करता हूँ। सो, मैंने यहाँ पर यूएसडी पेयर सेलेक्ट कर रखा है और यहाँ पर मैंने रेड फोल्डर न्यूज़ सेलेक्ट कर रखा है। हाँ, एक ग्रे फोल्डर न्यूज़ भी है, लाइक जिस दिन बैंक हॉलीडे होता है, मतलब मार्केट के अंदर कोई भी इकोनॉमिक न्यूज़ नहीं होता, तो ये सिलेक्ट कर रखा है मैंने। बाकी मुझे हर तरीके की न्यूज़ चाहिए रेड फोल्डर से रिलेटेड। ये हाई इम्पैक्ट न्यूज़ होती है, ये नॉर्मल इम्पैक्ट न्यूज़ हमारे पास मौजूद होता है जिसे हम मीडियम इम्पैक्ट न्यूज़ कहते हैं, और ये हमारे पास लो इम्पैक्ट न्यूज़ होता है जो येलो फोल्डर्स होता है। लाइक अगर मैं इसके अंदर इन दोनों को क्लिक करके अप्लाई करता हूँ फिल्टर, तो आप देख सकते हो हर तरीके की न्यूज़ आपको दिख रही है। बट जिस दिन हमारे पास रेड फोल्डर न्यूज़ हो हमें उसी दिन ट्रेड करना है मार्केट को। सो मैं यहाँ से आके सारी चीज़ों को हटा देता हूँ and apply filter. And the main thing is आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि यहाँ पर टाइमिंग जो है आपका ईस्टर्न स्टैंडर्ड टाइम सेट हो, because we trade only New York session and New York pairs. और हमारे चार्ट की भी सेटिंग मैंने आपको ऑलरेडी बताया था टाइम फ्रेम सिलेक्शन वाली वीडियो के अंदर कि हमारी टाइम फ्रेम की सिलेक्शन वो ईस्टर्न स्टैंडर्ड टाइम होगी हमेशा। सो दैट्स वाई आपको हमेशा ईस्टर्न स्टैंडर्ड टाइम यहाँ पर रखना है। और ये सारे टाइमिंग जो आपको बता रहे हैं वो ईस्टर्न स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग बता रहे हैं। लाइक टू पी एम वेंसडे को यहाँ पर एक न्यूज़ है, सेवनटीन्थ मार्च वेंसडे, ट्वेंटियथ मार्च को एक न्यूज़ थी हमारी फेडरल फंड्स रेट जो आने थे, देन थर्सडे देन फ्राइडे को न्यूज़ है। सो, इस तरीके से आप सेटिंग कर सकते हो Economic Calendar की और रेड फोल्डर न्यूज़ को आप देख सकते हो। ओके नाउ टूल तो समझ आ गया, लेकिन इसे अपने strategy में कैसे इंक्लूड करें, प्रैक्टिकल एग्जांपल्स के बिना मज़ा नहीं आएगा, है ना। तो चलिए मैं आपको कुछ रियल टाइम चार्ट सिनेरियोज दिखाता हूँ जहाँ Economic Calendar आपको अच्छा प्रॉफिट बनाने में मदद करेगा। ओके ना, मैं अपने चार्ट के ऊपर आ चुका हूँ और मैंने नैस्डैक का 15 मिनट का चार्ट यहाँ पर ओपन किया है। अगर आप यहाँ पर Economic Calendar को देखो, so we have a red folder news on twelfth March Tuesday at eight thirty A M. साढ़े आठ बजे Economic Calendar पर एक रेड फोल्डर न्यूज़ हमारे मौजूद है यूएसडी की। तो मैंने फोर्टीन्थ ट्वेल्थ मार्च को मैंने यहाँ से मार्क आउट कर लिया है। और अगर आप यहाँ पर देखो तो हमारे पास ये एक एट थर्टी हाई इम्पैक्ट न्यूज़ थी। मार्केट ने वॉलेटिलिटी ग्रैब करी, देन उसके बाद आकर मार्केट ने स्टॉप हंट किया। नाउ एक चीज़ यहाँ पर देखो, मैंने अभी आपको बताया था कि आपको न्यूज़ ट्रेड नहीं करना चाहिए। लेट्स से आपने इस जगह पर, मैं मार्क आउट कर देता हूँ।
लेट्स से आपने इस जगह पर सेल ओपन किया, सेल पोजीशन ओपन किया और मार्केट यहाँ से नीचे आई, ठीक है। मार्केट ने, मार्केट यहाँ पर आने के बाद अगेन आपने बोला कि हाँ भाई हमें प्रॉफिट हो रहा है, हो सकता है मार्केट और नीचे जाए। मार्केट ने रिवर्स दे दिया यहाँ से ऊपर की तरफ, मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ चले गए अगेन। और ऊपर की तरफ जाने के बाद आप देखो मार्केट ने अच्छा खासा अपसाइड मूव दिया और थोड़े ही देर के बाद मार्केट नीचे आ गई दोबारा से। मतलब जिन्हों, जिन लोगों ने यहाँ पर सेल पोजीशन ओपन करी थी और उनका एसएल यहाँ होगा, तो दोबारा से मार्केट रिवर्स किया, मार्केट ने एसएल ले लिया उनका। और जिन्होंने यहाँ पर बाई पोजीशन ओपन किया था, मार्केट नीचे गई, उनका एसएल हो गया। दैट्स वाई मैं कहता हूँ कि मार्केट में वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा होती है जब आप न्यूज़ को ट्रेड कर रहे होते हो। तो न्यूज़ के रिलीज़ होने के एटलीस्ट पाँच से दस मिनट के बाद हमेशा ट्रेड एग्जीक्यूट करना चाहिए। उसके बाद आप देखो जब स्टॉप हंटिंग हो गई मार्केट के अंदर, तो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में मार्केट ने एक अच्छी खासी बुलिश कैंडल्स क्रिएट किए और डिस्प्लेसमेंट भी दिया हमें, ठीक है। अब यहाँ पर होता क्या है, मार्केट ने जैसे ही स्टॉप हंट किया उसके बाद यहाँ पर रिवर्सिंग देने के बाद यहाँ पर एक एफ वी जी क्रिएट कर दी मार्केट ने। और रिटर्न जब मार्केट जैसी ही इस एफ वी जी पर आई, अगर आप इस एफ वी जी पर अपने ट्रेड को एग्जीक्यूट करते तो ईजिली आप टू आर आर यहाँ पर अचीव कर सकते थे। सो, इस तरीके से आप Economic Calendar को रोड मैप बनाकर चल सकते हो। आपको वेट करना है कि मार्केट में न्यूज़ कब आएगी, उसके बाद जब आपको एक पर्टिकुलर डायरेक्शन डिस्प्लेसमेंट के साथ मिल जाए देन आप अपनी ट्रेड को एग्जीक्यूट कर सकते हो। मैं एक दूसरी एग्जांपल भी आपको दिखाता हूँ। This is U S thirty fifteen minute chart. इस चार्ट को गौर से देखो क्या समझ आता है। इस चार्ट के अंदर वॉलेटिलिटी हंटिंग हुई है मार्केट के अंदर। हमारे पास थर्सडे फोर्टीन्थ मार्च, अभी हम फोर्टीन्थ मार्च के चार्ट के ऊपर हैं। सो फोर्टीन मार्च 8:30 ए एम पर यूएसडी के रेड फोल्डर न्यूज़ है हमारे पास। और यूएस थर्टी जैसी यूएसडी के अंदर डॉलर डी एक्स वाई के अंदर वॉलेटिलिटी आती है तो यूएस थर्टी इंडेक्स के अंदर वॉलेटिलिटी आती है। तो यहाँ पर क्या हुआ, मार्केट ने एक बाई साइड की लिक्विडिटी ली, 8:30 हाई इम्पैक्ट न्यूज़ ने दोबारा से वही काम किया क्रिएट, मतलब बाई साइड भी लिया सेल साइड भी लिया, ठीक है। ये बाई साइड की लिक्विडिटी, ये सेल साइड की लिक्विडिटी, तो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन नहीं मिली, मार्केट इनडिसीजनल क्लोज हो गई, यहाँ पर कैंडल इनडिसीजनल क्लोज हो गई। उसके बाद जैसी मार्केट ने बाई साइड की लिक्विडिटी ले ली, एक, एक अच्छा खासा हमें मूव मिला डिस्प्लेसमेंट के साथ। सो, यहाँ पर अगर आप देखो तो एक एफ वी जी भी हमारी क्रिएट हो गई, और इसी एफ वी जी पर अगर आप चाहते तो सिंपल एफ वी जी पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते, इस एफ वी जी के ऊपर आपका एस एल होता, simple two R R achieve. So ये था हमारे चार्ट एग्जाम्पल, और यहाँ पर हैं कुछ एक्स्ट्रा टिप्स और ट्रिक्स जो आपको मार्केट में ऑलवेज वन स्टेप अहेड रखेंगे।
ये वो सीक्रेट्स हैं जो हर सक्सेसफुल ट्रेडर जानता है। कभी भी जिस दिन मार्केट में रेड फोल्डर न्यूज़ ना हो, वो मार्केट में लो प्रोबेबिलिटी डे होता है। इवन कि आपको एक अच्छा एंट्री मॉडल भी दिख रहा है मार्केट के अंदर, लेकिन फिर भी हाई चांसेस हैं कि आपका एसएल हिट हो जाएगा, बिकॉज एक पर्टिकुलर डायरेक्शन नहीं देती है मार्केट, नॉर्मली कंसोलिडेशन करती रहती है मार्केट। जिस दिन कोई red folder high impact news ना हो मार्केट में, मार्केट कंसोलिडेट करती है। So you should always keep your risk manage. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमने देखा कैसे Economic Calendar को अपने trading strategy के अंदर इंक्लूड करके आप अपने ट्रेड्स को और भी प्रॉफिटेबल बना सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी, और अगर आप भी हमारे ICT traders की कम्युनिटी का पार्ट बनना चाहते हैं सो मेरा डिस्कॉर्ड सर्वर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से ज्वाइन कर सकते हैं। अपने थॉट्स और किसी भी सवाल को कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। I will try to reply all of you, and if you find this video helpful please do consider liking and subscribing the channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till the time, trade smarter and always keep your risk manage, stay safe.